तो ये दो एम्प्लिफायर्स के उपर आज चलने वाले हैं चार बेस, चार टॉप अगर आप देख रहे हों चार टॉप, चार बेस का सेटप जो है आप चला सकते हैं और कैसे चला सकते हैं जानने के लिए ये वीडियो पूरा देखें हलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज, मैं हूँ SLV मोहाली से, आज की जो ये वीडियो है, इसमें मैं आपको दिखाऊंगा SLV की तरफ से Class D Amplifiers, यहां पर आप जैसा की देख रहे हैं, दो बॉक्स रखे होए हैं, एक में है D30, एक में है D40, दो मॉडल्स आज आपको दोनों इकटे जो है इसी वीडियो के अंदर दोनों का रिव्यू करके दिखाएंगे, अन्बॉक्सिंग करके दिखाएंगे, और साथ ही साथ, यहां पर आप जैसा की देख रहे हैं, चार बेस, चार टॉप का एक सेट अप रेडि किया है, हमने, बहुत पावरफुल सेट अप है, इस सेट अप को टेस्ट करेंगे, इन Amplifiers के साथ, कि Class D Amplifiers कितनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी आपको देदेते हैं, क इंडिया को, और पाइए डीजे सांसे रिलेटेट न्यू वीडियोज हिंदी में, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, तो फ्रेंट्स करते हैं, Unboxing को स्टार्ट, यहां पर रखा हुआ है D40, यहां पर आपको दिख रहा होगा एक Shipping Label, और इसके उपर प्रोड़ अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी, आप कमेंट जरूर कीजेगा, उसके उपर भी वीडियो जो है, वो जल्दी लेकर आएंगे, तो करते हैं Unboxing को स्टार्ट, सबसे पहले मैं आपको D30 दिखाना चाहूंगा, जो कि एक 2 चैनल एम्प्लिफायर है, तो यहां पर जो है हम इसका box जो है, यह open कर लेते हैं, तो यहां पर हमने open कर लिया है D30 model, आप इसकी packing देख सकते हैं, एक कार्टून बहर था, एक कार्टून अंदर है, अभी इसके अंदर और देखेंगे, इसके अंदर क्या कुछ है, तो यहां पर आप देख सकते हैं, colored packing के साथ, आप के लावा यहां पर professional amplifier लिखा हुआ है यहां पर कुछ इसके features दिखाए गए हैं और finally यहां पर amp की picture भी जो है आप बाहर देख सकते हैं तो इसके बाद कर लेते हैं unboxing पहले default की फिर दोनों का इकठी जो है अंदर से हम amplifier निकाल के देखेंगे किस तरह के नजर आते हैं तो यहां पर जो हैं unboxing कर चुके हैं दोनों amplifier की यहां पर आप देख सकते हैं D40 के box को यहां पर रखा हुआ है D30 अब कर लेते हैं finally इस box को open और आपको दिखाते हैं सिधा amplifier तो finally अब अंदर वाले जो box हैं इसको भी खोल के हम amplifier को बाहर निकाल लेते हैं इस बार पहले निकालते हैं D40 को D30 आपको इसके बाद दिखाते हैं तो यहां पर काफी मोटे cardboard का जो है यूज किया गया है और इसके अंदर finally आपको यहां पर काफी मोटी जो है करीबन एक इंच मोटी जो है यहां पर foam मिल जाती है ताकि यह product जो है जब आप इसको मंगवाएंगे courier से या transport से आप तक बिल्कुल safely आ सके और यहां पर मैं अं अंदर जो है यहां पर amplifier जो है रखा गया है इसके उपर एक polybag packing रखी गई है ताकि moisture से या पानी से आगर बारिश में कहीं पर आप मंगवारें तो उससे जो है आपका amplifier damage ना हो amplifier बचा रहे हैं यहां पर इसकी जो है power cord यह attached करते हैं एंप्लीफार को बाहर निकाल लेते हैं और इसके बाद amplifier के features के बारे में बात कर लेते हैं यहां पर जो है box में आपको दो चीजें देखने को मिलेंगी एक तो है इसका manual book manual book के साथ इसके आपको foot rubbers जो है वो अलग से दिये जाते हैं कि कभी आपने replace करने हो तो foot rubbers जो है आप replace कर सकते हैं इसका cover कोलने से पहले मैं आपको इस amplifier को भी खोल के पर दिखा देता हूँ इसके अंदर क्या कुछ आ जाता है तो यहां पर जो है D30 का भी हमने जो box है यह open कर लिया है और सेम इसकी भी जो packing है वो सेम उसी तरह से है आपको बाहर foam एक मिल जाती है अंदर amplifier भी जो है वो भी आपको foam packing में मिल जाता है और finally polybag packing इसमें भी दी गई है तो निकाल लेते हैं amplifier को बाहर और अब इसके बाद आपको दिखाते हैं सबसे फ़हले amplifier की first look तो यहां पर आपको देखने को मिल रही है amplifier की first look यह जो amplifier हैं यहां पर आपके सामने हैं D40 और D30 को देखने को मिल रहा है D40, D40 जो है यह class D amplifier है जैसा कि मैं आपको बता रहा था और यहां पर आपको सबसे पहले SLV की branding देखने को मिल जाती है चार volume controls आपको देखने को मिल जाते हैं क्योंकि यह 4 channel का amplifier है और यहां पर center में आपके पास एक display आ जाता है डिस्प्ले के लावा यहां पर आपके पास power on or switch आ जाता है यहां पर आपको ventilation के लिए काफी अच्छा design देखने को मिल जाता है और इसके अंदर जो है यहां पर sponge लगी हुई है यानि की foam लगी हुई है ताकि fall to dust जो है वो इसके अंदर ना जा सके अभी आपको यह amplifier मैं open करके भी दिखाऊंगा इसके अंदर के parts भी आपको दिखाऊंगा और मैं आपको बता दूँ इस amplifier का जो airflow है वो front to rear है तो यहां पर अगर बात करें इसके power specifications की 8 ohm पर जो यह amplifier है आपको 1000 watt दे दता है पर channel यानि की एक channel पर आपको 1000 watt जो है देखने को मिल जाएगा 8 ohms के उपर और अगर हम बात करें 4 ohms की 4 ohms में आपको पर channel जो है 1700 watt मिल जाएगा एक channel से तो 4 channel से जो है आप 1700 watt का load जो है डाल सक सकते हैं 2 ohms पर और मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा यह amplifier जो है 2 ohms पर प्रॉपर स्टेबल है आप इसको 2 ohms पर जो है यूज कर सकते है frequency response जो है इस amplifier का 20 hertz से 20 kilo hertz मिलने वाला है आपको तो आपको कहीं पे भी tone की quality जो है वो कहीं पे भी खराब नहीं नजर आएगी आपको tonal quality जो है इसमें बहुत अच्छी मिल जाएगी बाकी की जो specifications है मैं आपकी screen पर डाल रहा हूँ और सबसे main चीज जो है आप लोग कहों के सवाल रहते है कि damping factor इस amplifier का कितना है तो इस amplifier का जो damping factor है वो है 5000 5000 बहुत अच्छा damping factor है अगर आप इस amplifier को अपने base के लिए top के लिए कहीं पे भी आप यूज़ करना चाते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं आपको quality जो है बहुत ही शानदार मिलेगी जो इसकी अंदर power supply है वो PFC controlled है PFC controlled याने की आपको stable एक voltage मिल नहीं है आपको कोई high voltage की फिकर नहीं है आप इस amplifier को किसी भी तरह से use कर सकते हैं तो यहां पर amplifier को करते हैं आउन और आपको मैं दिखा देता हूँ इसकी screen यानि कि जो display screen है उस पे उपर क्या-क्या लिखाता है तो सबसे पहले जैसे ही हम on करते है यहां पर लिखा आ जाता ह तो testing में मैं आपको इसकी वो भी चीज़े दिखाऊंगा बैक साइड की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको पांच फैन जो है देखने को मिल रहे होंगे और पांच फैन जो है यह देखने में काफी छोटे हैं क्योंकि amplifier का जो size है वो 1U है और लेकिन यह जो fans है यह काफ आपको NL4 की जो sockets है यह भी total जो है चार मिल जाती है इसके लावा यहां पर आपको DP switch मिल जाते हैं अगर आप इसका mode change करना चाते हैं sensitivity change करना चाते हैं या फिर इसको bridge mode parallel mode किसी भी operation mode में अगर आप change करना चाते हैं तो आप इन DP switch की मदद से जो है कर पाएंगे यहां पर ज आपको देख सकते हैं यह जो plug है यह EU plug है EU plug यानि की European plug और यह plug जो है आपका किसी भी Indian socket में जो है अराम से fit हो जाएगा और power cord की quality जो है यह आप देख सकते हैं काफी soft में जो है यह power cord आपको देखने को मिल जाती है तो यह है amplifier की back side इसके बाद जो है मैं आपको D30 जो है amplifier उ क्योंकि यह two channel amplifier है दो volume control यानि की दो channel का amplifier यहाँ पर आपको इसकी power rating के बार में बताऊं तो आपको per channel जो है यहाँ पर एक channel से 3000 watt 8 ohms पे देखने को मिल जाएगी दूसरे channel से भी जो है आपको 3000 watt जो है मिल जाएगा 8 ohms पे अगर आप चला रहे हैं अगर आप इसको 4 ohms पे य यानि की 740 watt का जो है आप इस पे load डाल सकते हैं यह amplifier को हम 2 ohms पे बिल्कुल recommend करते हैं कि आप इसको 2 ohms पे चलाएगे और इस amplifier के उपर जो है आप अपने dual sub एक channel पर दो sub एक channel पर दो sub आप easily चला पाएंगे क्योंकि बहुत ही powerful amplifier है इस amplifier का जो bridge mode है आप 8 ohms पे इस पे 10200 watt का load डाल सकते हैं और 4 ohms पे 14280 watt का load डाल सकते हैं अगर हम इस amplifier की total wattage की बात करें तो आप इसको 14000 watt का amplifier कह सकते हैं क्योंकि bridge mode 4 ohms पे 14280 watt ही आपको power देता है यहाँ पर frequency response की बात करें तो 20 hertz से 20 kilo hertz का आपको frequency response मिल जाता है damping factor इस amplifier का जो है 5000 रहने वाला है और same इसमें भी PFC याने की power factor control जो है आपको power supply मिल जाती है और इसके लावा 90 volts से 270 volts तक आप इस amplifier को operate कर सकते हैं अभी मैं आपको इस amplifier को भी on करके दिखाता हूं यहाँ से इसको power on करेंगे तो same इसमें भी जो screen लगी हुई है उसमें आपको digital amplifier कब overheat हो रहा है कब normal state में चल रहा है 73 degree तक जो है आप इस amplifier को चला सकते हैं यानि कि अगर आप अपने event पे long time इसको use करना चाते हैं 8-10 गंटे दो दिन के लिए भी अगर आप इसको लगातार चलाना चाते हैं तो आप चला सकेंगे यहाँ पर जो है आपको screen पे जो है temperature लि बिखा देता हूं तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है D-30 amplifier की backside यह जो है यह 2ua channel amplifier है तो यहाँ पर आपको ONL4 की 2 sockets मिल जाती है channel outputs यहां पर आपको इंपूट में एक्सलर बैलेंस इंपूट में जाती है इंपूट आपको यहां पर दो इंपूट मिल जाएंगी यहां पर दो लिंक करने के लिए आपको सॉकेट मिल जाएंगी तो अगर आपने अपना नेक्स्ट एंप्लिफार जो है लिंक करना हो तो आप से कर सकते हैं इसके लाबा यहां पर आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बड़े-बड़े फैंस, बड़े-बड़े फैंस के मतलब यह है कि यह जो फैंस हैं छोडाई में जादा रहते हैं, साइज में, हाइट में जो है, यह क्योंकि यह इसको यूज कर सकेंगे तो यह amplifier को जो है आप अच्छे से यूज कर पाएंगे इसके लाबा मैं एक चीज आपको और बताना चाहूंगा D40 जो amplifier है वो आपका वजन में 14 kg है ये वाला amplifier जो है ये वजन में आपका 12 kg है तो खाफी lightweight में आपको amplifier मिल जाता है इसकी power supply किस तरह की रहने बाली है इसका अंदर का circuit कैसा रहने बाला है ये अभी मैं आपको दिखाऊंगा जब आपको इस amplifier को open करके दिखाऊंगा तो फ्रेंट टेस्टिंग पे चलने से पहले मैं amplifier जो है आपको open करके दिखाना चाहूंगा इसके अंदर किस तरह के parts लगे हुए है आप सारे parts जो है अच्छे से देख पाएं और finally मैं आपको एक चीज़ और बता दू ये amplifier जो है easily repairable है क्योंकि class D में सबसे बड़ी problem यह हो आप हमारे से ले सकते हैं finally amplifier 12 kg का आपका courier खर्चा भी कोई जादा नहीं आने वाला 12 kg का जो amplifier है packing के साथ इसका वजन जो है वो करीबन 15-16 kg का रहने वाला है तो चलते हैं amplifier को open करके दिखाते हैं उसके बाद चलते हैं testing की तरफ तो यहाँ पर जो है अब amplifier को हम open कर चुके है यहाँ पर आप इसके internal parts देख सकते हैं यहाँ पर आपको channel 1, channel 2, channel 3, channel 4 चार channels आपको देखने को मिल जाएंगे power supply जो है यह सारा power supply का section है यह PFC controlled power supply रहती है PFC क्या होता अभी मैं आपको थोड़ी detail में बताऊंगा और finally यहाँ पर आपको front display card मिल जाता है तो अगर आपके इस amplifier में कभी कोई problem आ जाती है आपको यह सारे parts जो है easily available हो जाते है filters अगर मैं गिनना शुरू करूँ तो यहाँ पर यह वीडियो शायद बहुत लंबी हो जाएगी तो आप यहाँ पर देख सकते है filters आपको कितने जादा मिल जाते है इसमें और आप बाकी internal parts यहाँ पर देख स सकते हैं यहाँ पर आपको रिले मिल जाती है फ्यूज मिल जाता है यह आपका power supply section जैसा कि मैंने आपको होता है तो finally यह है class D amplifier SLV की तरफ से D40 तो यह आप इसके internal parts जो है एक बार और ध्यान से देखना जाएं तो देख सकते है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं D30 का internal parts D30 amplifier को भी हमने open किया है आपको दिखाने के लिए यहाँ पर channel 1 channel 2 यह सारे filters इसमें लगे हुए है finally दुबारा अगर मैं आपको कहूंगा कि अगर इनको गिनने की कोशिश करूँगा तो यह वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाएगी आप वीडियो pause करके एक एक करके गिन सकते हैं यहाँ पर आपका power supply सेम वैसा ही आजाता है जैसे D40 के अंदर है और PFC control जो है यह पावर efficient हैं आपके 90V से लेके 270V तक यह operator हो सकते हैं तो आपको tension नहीं रहेगी low voltage में चलाने की या high voltage में चलाने की 90V 90V पे भी आपका amplifier बढ़िया चलेगा और 270V पे भी आपका amplifier बढ़िया चलेगा यह मैं अभी आपको testing में भी दिखाऊंगा कि इसको low voltage में हम कैसे चला सकते हैं तो अभी मैंने आपको amplifier open करके दिखाया इसके बाद time हो चुका है testing का यहाँ पर मैंने अपना पूरा setup ready कर दिया है तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है DSP हमने लगाया इसके साथ और यहाँ पर उपर रखा हुआ D40 नीचे रखा हुआ D30 इसके साथ यहाँ पर हमने एक 6 channel का mixer लगाया और अपना मैं फोन यूज़ करूँगा यहाँ पर Bluetooth के साथ तो Bluetooth के साथ आपको यहाँ पर तेस्टिंग दी जाएगी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं connections मैं आपको एक बार दिखाना चाहूंगा connections बड़े ही simple हैं यहाँ से mixer से जो output जा रही है यह जारी है हमारे crossover के input में यहाँ पर मैं आपको back side ले चलता हूँ तो यहाँ पर आप देखेंगे input में जो ह जो है रखा हुवा D40, D40 के उपर हम लोग यूज़ कर रहे हैं चार टॉप, चारो टॉप्स के जो है यह स्पीकों जा रहे हैं इसके लावा नीचे जो है D30 इसके उपर अब आपको एक surprise मिलने वाला है कि आज एक amplifier के उपर आपको चार बेस चला के दिखाने वाले हैं यहा यहां पर भी आप देख सकते हैं दो टॉप के लिए जो separate wires हैं इसके लावा बेस जो है हमने patch किया हुआ है पहले बेस के साथ दूसरा बेस पैच किया हुआ है और यहां पर तीसरे के साथ चौथा बेस जो है पैच किया हुआ है तो हमारे D30 के उपर एक channel के उपर यह दो बे आपको शायद अभी यकीन नहीं आ रहोगा लेकिन मैं आपको दुबारा बता दूँ डी 30 के एक channel पर हम ये दो बेस चलाने वाले हैं 18-18 इंच के 15-1500 watt speaker जिसमें की लगे हुए है एक बेस की power जो है वो 3000 watt रहने वाली है दूसरे बेस की power जो है वो 3000 watt रहने वाली है तो 6000 watt का load जो है हम एक channel पर देंगे अपने 2 channel amplifier D30 के उपर जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं और दूसरे channel पर भी इसी तरह का load रहेगा ये वाले दो बेस रहेंगे और D40 जो की एक 4 channel amplifier है इसके उपर जो है आपका channel 1, channel 2, channel 3 और channel 4 इस तरह से हम इनके connection कर चुके हैं तो चलते हैं difference testing की तरह तो यहाँ पर जो है मैं अपने amplifiers को जो है on कर लेता हूँ on करने के बाद यहाँ पर आप जो हैसे की screen देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको proper temperature नजर आ रहा होगा किस mode में यह amplifier चल रहा है वो नजर आ रहा है और इसके इलावा channels कौन कौन से use हो रहे हैं अभी हमारे आप सिगनल आ चुका है आप करते हैं वॉल्यूम को open यह तर बाद लब गाद करते हैं अभी हैं और ले पार आप डिए यह है अभी है अभी है पार आप बाद बाद दिए यह तर आप करते हैं यहरा है यह चुका है अगर आप इसका प्राइस की अगर आप इसका प्राइस जानना चाहते हैं आप यहाँ पर देख रहे हैं वेबसाइट का लिंक slvs.in आप इस वेबसाइट पर जाएए इसको और कर सकते हैं इसकी और स्पैसिफिकेशन देखना चाहें वो देख सकते हैं फाइनली इसका प्राइस जानना चाहते हैं तो उसके लिए आपको जाना होगा इस वेबसाइट पर या फिर एक ऑप्शन में आपको और दे रहा हूं यहाँ पर यह जो नंबर आप देख रहे हैं फोन स्क्रीन पर इसके उपर डी 40 डी 30 या जिस आइटम का भी आप प्राइस यह दो चीज़े लिखके आप वाटसेप कर दीजे इस नंबर के उपर आपको जो है प्राइस वाटसेप पर भी दे दिया जाएगा फाइली वेबसाइट पर भी आप देख सकते हैं अगर इसको आप और करना चाहते हैं तो यह जो नंबर्स आप स्क्रीन पर देख रहे हैं